फ्रेंड्स नमस्कार, उम्मीद है आप लोग अच्छे होंगे। दस दिन बचा हुआ है सिक्सटी नाइन्थ BPSC में और एक क्वेश्चन जो सबसे ज़्यादा मुझे मिला है और वो ये है, यह है कि आ, हमारा स्कोर पिछले कई बार से हम अटेम्प्ट दे रहे हैं और उसके बावजूद भी हमारा स्कोर 75 के अराउंड रह जाता है। तो वैसे स्टूडेंट्स को क्या करना है, मैं आ, कुछ टिप्स बताता हूँ। मे बी आप में से अगर बहुत सारे लोग जो मुझे पहले से सुनते हैं उनको बहुत सारी चीज़ें पता होंगी, बट स्टिल मैं री एम्फेसाइज करना चाहूँगा। आप एडवर्टीजमेंट देखते होंगे टीवी में, अगर आप क्रिकेट मैच के दौरान आप देखते होंगे कि सेम ही ऐड दिखाया जाता है, उसके पीछे का कारण है कि आप उस चीज़ में बिलीव करना शुरू कर दें। Now here आप पॉजिटिव सेंस में उसको ले सकते हैं। सबसे बड़ी बात है ना कि मैंने थंबनेल पे एक चीज़ लिखा है कि केवल पढ़ना काफ़ी नहीं है। ये बात बहुत सही है। आप में से बहुत सारे लोगों ने यह देखा होगा कि हम पढ़ते बहुत हैं बट उसका आउटपुट नहीं आता। देखिए, पढ़ने का आउटपुट आने से कोरिलेशन डायरेक्टली है भी और नहीं भी है। आपको बहुत ही प्लान्ड वे में पढ़ना पड़ेगा और सिर्फ प्लानिंग इंपॉर्टेंट नहीं है, मोर इंपॉर्टेंट है उसको एग्जीक्यूट करना। और मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट जो मैंने देखा है अपने आसपास, most of the student fail at the implementation level. Even if they have a plan, they plan थोड़ा बहुत इधर हो उधर हो, उससे कुछ ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है, बट ज़्यादा फर्क पड़ता है इम्प्लीमेंटेशन को लेकर। नाउ हम डायरेक्टली अपने पॉइंट पे ही बात करते हैं कि अगर आपका स्कोर स्टक कर गया है, ऐसे मौके पे आपको क्या करना है। देखिए, सपोज करते हैं कि आपका स्कोर अभी 75 है और आपको इसको लेकर जाना है 100 तक, ठीक है। पहला काम जो आप करेंगे वह यह करेंगे कि आप सिर्फ वही चीज़ पढ़ेंगे जहां से आपकी स्कोर बूस्ट होने की हाईएस्ट प्रोबेबिलिटी है। यानी कि अगर आप 75 ला रहे हैं, मतलब अभी भी 75 मार्क्स खाली है, यानी ये ग्लास है जो आधा भरा हुआ है और आधा खाली है। ऐसे मौके पे आपको वो ढूंढना है कि वो कौन सा एरिया है जहां मैं सबसे कम फोकस करके भी और सबसे ज़्यादा मार्क्स गेन करूं। अपने प्लानिंग लेवल पे ही उसको इंक्लूड कीजिए आप। अभी 10 दिन का समय है, इस 10 दिन को सिर्फ आप ऐसे रखें कि इस 10 दिन में मैं 75 तो ला चुका हूं या ला चुकी हूं, अब मुझे 75 से ऊपर ही लाना है, राइट। तो अब आप टॉपिक लेवल पे शिफ्ट हो जाइए। अब मैं कोर सब्जेक्ट्स या नॉन कोर सब्जेक्ट्स की बात नहीं करूंगा क्योंकि सिर्फ 10 दिन का समय बचा हुआ है। तो आप उन टॉपिक्स को आइडेंटिफाई करें। सपोज कीजिए कि आप जनरल साइंस अगर पढ़ रहे हैं तो उसमें एसिड, बेस और साल्ट, ये जो चैप्टर है इससे बहुत सवाल आते हैं। अगर ये आपका कमजोर है और मैं किसी भी उस चैप्टर को कमज़ोर मानता हूं कि अगर आप आंख बंद करके बिना किताब का बस चैप्टर का मैं नाम बताऊं और पूरी चीज़ें आप मुझे बता दें, वो होता है आपका रियल लेवल ऑफ प्रिपरेशन। वो कहते हैं ना कि सुपर्ब लेवल ऑफ प्रिपरेशन, जहां से आप प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू सारी चीज़ों को वहां से आप इजीली टैकल कर सकते हैं। ना जो दूसरी काम करनी है वो यह है कि मान लीजिए जब आप पेपर अटेम्प्ट करते हैं, मैंने देखा यहाँ सबसे ज़्यादा जो स्कोर बढ़ाने का जो तरीका है, या वो ये कह सकते हैं कि जब आप पेपर अटेम्प्ट करते हैं तो जाहिर सी बात है कि आपको आधा पेपर नहीं आ रहा है। वैसे मौके पे टेक अ पॉज, थिंक, सोचना है आपको। और यह काम आपको मैंने बार-बार कहा है कि पीवाईक्यू आपने बनाया होगा, आपने टेस्ट पेपर कुछ ना कुछ लगाए होंगे, तो उस दौरान आपने ये काम किया होगा और आपने जो भी वो प्रैक्टिस से आपने डेवलप किया है उसको एक्चुअल एग्जामिनेशन हॉल में थोड़ा सोचना है ऑप्शंस के बारे में। और जब आपको क्लियर कट आंसर नहीं पता होता है तो हमें उल्टा चलना चाहिए। कैसे चलना चाहिए? जैसे कि लीस्ट प्रोबेबल कौन सा है, चार ऑप्शंस में से ये कौन सा है कि ये तो पक्का नहीं ही होगा, राइट। तो इस तरह से आप चीज़ों को या एलिमिनेशन की जो various techniques which I have talked about, uh, so many times, uh, you should refer to that. Now the third important thing which I have already highlighted is data and facts. अभी आपको, uh, understanding, concepts, all of these things, इनको focus ना करके you should focus on memorizing data and facts more and more. The fourth important thing is fast revision. अभी आपको बहुत तेज़ी से रिवीजन करने की ज़रूरत है। आप में से बहुत सारे लोग कहेंगे कि जब हम फास्ट रिवीजन करेंगे तो हमारा तो बहुत सारा चीज़ याद ही नहीं होगा। फिर भी जब आप दो ऑप्शन है आप, आपके पास, एक आप धीरा रिवीजन करेंगे आप तब भी चीज़ों को भूलेंगे। आपने वो मटके वाला एग्जाम्पल तो सुना ही होगा कि एक ग्रुप को दिया गया मटका बनाने को कि जितना ज़्यादा से ज़्यादा आप मटका बना लो, आपको क्वालिटी का ध्यान नहीं रखना है, सिर्फ नंबर ऑफ मटका पे ध्यान देना है कि जितना ज़्यादा से ज़्यादा बने। और एक ग्रुप को दिया गया कि एक ही मटका बनाना है but one of the finest मटका होना चाहिए। और, अ, टू अटर सर, टू और अटर सरप्राइज ऐसा पाया गया कि जिस, जिस ग्रुप ने ज़्यादा से ज़्यादा मटके बनाए उसने जो है वो ज़्यादा क्वालिटी के साथ बनाए, क्योंकि उन्होंने सीखा, उन्होंने बहुत सारे मटके पे अपना हाथ साफ किया और उन्होंने सीखा। और जिसने एक मटका बनाया वो बस एक ही पे उनको एक्सपीरियंस रहा। So fast revision is very important. The next important thing is active recall, which I call, uh, alternatively as visualization. अगर अभी आपको मैंने कहा ना कि अगर आप चैप्टर को सिर्फ मैंने बताया आपको कि चलो कोई एक चैप्टर ले लेते हैं कि, uh, डिक्लाइन ऑफ मुगल एम्पायर, तो अब इस पे आपको सारे राजाओं के नाम याद आ जाने चाहिए और कॉजेज ऑफ द डिक्लाइन याद आ जाने चाहिए, कॉन्सिक्वेंसेस याद आ जाने चाहिए, कौन कौन सी ट्रीटीज हुई, ये सारी याद आ जानी चाहिए, राइट। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट है जो बहुत इंपॉर्टेंट है एक्चुअल एग्जामिनेशन हॉल में, वो है टाइम मैनेजमेंट। कई सारे स्टूडेंट गोला भरने में या फिर क्वेश्चन को पढ़ने में या किसी क्वेश्चन को ईगो पर ले लेने में वो जो माइन्यूट माइन्यूट सेकंड्स जो गंवाते हैं तो उससे उनका चार पाँच नंबर का असर पड़ जाता है। तो मैं कहूँगा कि आप बहुत ही जुडिशियसली अपने टाइम को मैनेज करें। नेक्स्ट और बहुत इंपॉर्टेंट है, जितने सिंसियर एस्पिरेंट हैं अगर वो चार पाँच नंबर से रह जाते हैं उनके साथ यही दिक्कत होता है और वो है सिली मिस्टेक्स। जब मैंने तैयारी शुरू की थी तो उस समय मेरे एक प्रोफेसर ने कहा था कि इस तैयारी में बहुत डिफ़िकल्ट क्वेश्चन नहीं आएगा। उन्होंने ये बात कही थी, इस बहुत डिफ़िकल्ट क्वेश्चन नहीं आएगा, बट तुमको ये सोचना है कि जो क्वेश्चन तुम्हें आ रहा है वो क्वेश्चन ना गलत हो जाए, क्योंकि कोई भी बच्चा या बच्ची इस इस इसलिए बाहर नहीं होता है कि उसको चीज़ें नहीं आ रही थी, वो इसलिए बाहर होता है कि जो उसे चीज़ें आ रही थी उसको उन्होंने ठीक से नहीं किया। और, और मैं इस चीज़ को आज भी मुझे उनकी बातें याद है और मुझे ऐसा लगता है कि ये चीज़ बहुत ही रेलेवेंट बात उन्होंने कही थी। हालांकि इस, इस चीज़ का रियलाइजेशन थोड़ा बाद हुआ, मुझे लगा कि ऐसा जब तक हम किसी चीज़ को फेस नहीं करते हैं ना, हम उस चीज़ का जो रियल रेलेवेंस है वो नहीं समझ पाते हैं। नाउ लास्ट जो चीज़ है और वो इस समय वर्क भी करेगा, इस पे मैंने बात भी की है, परेटो प्रिंसिपल एटी ट्वेंटी का रूल आप सबको पता है, लास्ट दस दिन है। बहुत सारे लोगों को मैं जानता हूं जो ऐसा मुझे मैसेज करते हैं कि अब तो मेरे से कुछ हो ही नहीं पाएगा। देखिए, जब तक आपको जो कमीशन है वो बाहर नहीं कर देता है आपके परफॉर्मेंस के आधार पे, तब तक आप हार खुद को न माने। आप बारह बजे से दो बजे तक पेपर है, एक बज के उनसठ मिनट नहीं, आप दो बजे तक आप में दो बजे तक अपना पूरा फुल देने का कोशिश करें। उसके बाद तो आपके हाथ में वैसे भी नहीं है, उसके बाद आपको जो सरेंडर करना है वो सरेंडर करो, जो करना है आप करो। उसके बाद आप मेंस के लिए लगो, प्रीलिम्स के लिए कह दो, जो अगर आपको लगता है कि ठीक है, अपने मन को ऐसे समझाना है कि हम उस दिन सरेंडर कर देंगे, बात खत्म। आज जब तक है जान तब तक तब तक यूं कहें कि हम काम करेंगे इस पे, राइट। देखो, अ, मुझे ना बहुत सारे लोग या कई लोगों से भी पूछते हैं एक बात कि सबसे डिफ़िकल्ट स्टेज कौन सा है, प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू। मुझे लगता है ना कि ऑफ लेट मुझे ऐसा लगता है कि ये क्वेश्चन उतना रेलेवेंट नहीं है। मुझे लगता है सबसे इंपॉर्टेंट है ग्राउंड होल्ड करके रखना। इस एग्जामिनेशन के दौरान बहुत सारी डिफ़िकल्टीज आएंगी, पर्सनल लेवल पे, आपके वर्क लेवल पे, फ्रेंड सर्कल में, इनफैक्ट आपके रिजल्ट्स के फेलियर्स होंगे। इन सारी चीज़ों में एक बैलेंस बना के रखना ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा। और हर समय अपने माइंड को ये समझाना, आपने फेस किया होगा कि आपके पेरेंट्स को समझाना, कई बार आप अपने दोस्तों को जस्टिफिकेशन देते होंगे कि ये कारण था वो का, कई बार आप खुद बहुत खिन्न हो जाते होंगे इन चीज़ों से। बट मुझे ऐसा लगता है कि at the end of the day आपको सोचना चाहिए कि आप किस पर्पस से यहाँ हैं। अगर वो पर्पस अभी भी रेलेवेंट है तो आप कंटिन्यू करें, और आपको लगता है कि कहीं इम्प्रूवमेंट, जहाँ जहाँ इम्प्रूवमेंट का स्कोप है आप वहाँ इम्प्रूव करें। और किसी भी छात्र को अगर लगता है कि अगर स्कोर स्टक हो गया है तो वो हमेशा स्टक रहेगा, ऐसा नहीं होता है। मैंने देखा है लोगों का स्कोर प्रीलिम्स में भी, मेंस में भी, इनफैक्ट इंटरव्यू में मैंने देखा है कि कई लोगों का कंसिस्टेंटली लो इंटरव्यू में स्कोर आया, बट अचानक से उनका स्कोर बहुत ही ज़्यादा हाई आ गया। ऐसा नहीं था कि उनकी पर्सनालिटी में बहुत ज़्यादा बदलाव आ गया। देखिए, कई सारी चीज़ें हमारे कंट्रोल से बाहर की चीज़ें होती हैं, जैसे बोर्ड कौन सा है, उस दिन आपसे क्वेश्चन क्या पुटअप किया गया, क्या कभी कहीं आपने कोई आर्ग्यूमेंट में तो कहीं आप नहीं फंस गए। सेम यही होता है मेंस के दौरान कि आपने जो पढ़ा या प्रीलिम्स के दौरान आपने जो पढ़ा उन चीज़ों से अगर क्वेश्चन ज़्यादा आ गए, आपके सिली मिस्टेक थोड़े कम हुए, या फिर आपने जो जो कहते हैं इंटेलिजेंट गेस किया उसमें से ज़्यादा से ज़्यादा इंटेलिजेंट गेस आपके सही हो गए, आपका प्रीलिम्स हो गया। बस बात इतनी सी होती है। और मुझे लगता है कि लास्ट दस दिन है, हिम्मत नहीं हारना है। लास्ट दस दिन में आपको अपनी ग्राउंड को होल्ड करके रखना है और बस यही देखना है ना कि हमेशा आप दो तीन ऑप्शन बनाइए और उसमें से आपको देखना है कि कौन सा बेस्ट इसमें से है, या बेटर कह सकते हैं कि इसमें से है, और उस ऑप्शन के साथ आप डेली अपने प्लान्स को बनाइए और प्लान्स को एग्जीक्यूट पूरे दिल से आप कीजिए, तभी जाकर आपको जो आउटकम है वो दिखेगा। अन्यथा होता क्या है ना कि हम वही किताबें लेते हैं, उसको पढ़ के फिर उसको रख देते हैं, हमें लगता है कि हमारा रिवीजन हो गया, बट वो मेथड उतना कारगर होता नहीं है। मैंने जो बताया, आप प्लीज़ उसमें से अगर आधी चीज़ों को भी फॉलो कर लेते हैं तो मोर देन एनफ है। ठीक है, धन्यवाद।